केंद्री मंत्री जीतमराम माजी है हमारे साथ सर नवादा में जो घटना घटी है उसका अपने अपडेट लिया होगा देखिए नवादा जो हमारे बिहार का है बिहार में एक जनरल बात अभी हो गई है कि कुछ बिरोधी दल के लोग हैं ओ आज जमीन के पती इतना आसक्त हो गए है कि चाहे परचा के जमीन मिली हो तो या बिहार के जमीन पर गरीब तरके के लोग बस रहे हो आज से नहीं पचीस तीस वरसों से ओ सब को लिटिगेटेड करके या जवरदस्ती उसको हटाने का प्रियास करम में बिहार में सब जगा बिरोधी दल के लोग हमारे जो सिलुकाट के लोग हैं उनको वहां से डी पजेस्ट करना चाह रहे हैं उही कहानी नवादा में हुई है नवादा में एक जमीन है जीज जमीन पर मुसहर जाती के लोग रविडास जाती के लोग और कुछ पास्वान जाती के लोग आज नहीं बीश पचीस वरस से रह रहे हैं वो जमीन भैलेवल जमीन है और उस जमीन पर कुछ बिरोधी दल के लोग की नजर गड़ी हुई है कि इनको जल्दी से हटा दो यहां से तब उसको अपना बेचेंगे और काफी पैसा कमाएंगे अब इसी के संदर्म में जब कुछ बीच में हलना हंगामा हुआ तो 144 भी चल रहा है सिरुल काच के लोग गए हुए है यह कुन्याले में अब चल रहा है अब ऐसा मान करके हमको लगता है हम प्रिजूम करते हैं कि 144 का जो वारा न्यारा होता है या तो 145 में बदल जाता है और नहीं तो अगर भर्डिक्ट लोग देते हैं तो जिसका पजेशन है उसके पक्स में बात होती है तो यह चीज बिरोधी दल के लोग को समझ में आया कि इन लोग कबजा में रहेगा तब तो फिर हमारे जमीन नहीं होगी 144 का यह होगा इसलिए इन लोग को हटा हो और करके मरने की ख़वर नहीं है कुछ लोग जले हैं वह हो फिटल में उनका हिलाज हो रहा है और फॉलो अप एक्षन में बारह या तेरह लोग को पकड़ा गया है जो सब जादर जाती के हैं तो हम विरोधी दल की बात कर रहे हैं तो इसका मतलब उसमें वो लोग भी आते हैं तो उन लोग को पकड़ा गया है और करीब उसमें पचासो ऐसे लोग हैं जिनको पकड़ने के हो सकता है उस पर तेजी से करवाई उहां कर रहे हैं और अभी हमने नेट्रेश दिया है सिनीरे एस्टवी को और कलक्टर से भी बात नहीं हुए उन से भी कहेंगे कि चुखी य इसलिए राहत के लिए जो एसी एस्टी आइट के तहद मुआबजा होता है देन देर लोगों को दे और उन लोगों को इंदरा आवास बना करके सुनिचित करें कि ठीक धंग से वहां पर रहे हैं तो आप ये नया अपडेट दे रहे हैं दरसल पहले ये माना जा रहा था कि पासवान समुदाय के लोगों ने माजी समुदाय पर हमला किया है नहीं इसमें और यहां एकाद आदमी को सामने रखा है पिरोजी दल के लोग एकाद आदमी को सामने रखा है कि जिसमें पासवान जाती के लोग हैं तो एकाद दो आदमी कुनाइब्ड हो गए हैं उन पास्मान को इसमें नहीं कर सकेंगे हाँ एक दो आदमी उधर से कभी कोड़ों होता है कि रविदार्स लोग विजाते हैं किसी ने किसी रूप में टेम्टेट हो जाते हैं तो अपने लोग के हित में भी हो काम कर देते है हैं तो यही कहाड करना होँआपर हुई है और ओजमीन है हम यही जाएंगे तो करेंगे जो जमीन कैसी है ओजमीन को जीतर नाम जी ने तो एक नया ही एंगल दे दिया आपने सुना उनका ये कहना था कि जादातर लोग यादव जाती से आते हैं यानि जाती वाला काड वो अब खेलते नसर आ रहे हैं